अगर हम दर्थ की बात करें तो हम दर्थ एक डीम्ड उनिवस्टी है जिसका पोर्टल भी MCC है उसके लिए भी आप MCC से ही अपलाई कर सकते हैं लेकिन यह जो आपकी डैली काउंसलिंग से रिलेटिड न्यूस होती है वो आपकी नोटिसीज होते हैं वो आपकी डैली की ऑफिशल वेपसाइट है मेडिक करने वाले है उकदम लेटिस्ट अपडेट है न्यू ओफिशल अपडेट है नोटिस के थूँ आई है जिसके बारे में हम बात करेंगे सो फ्रेंड आप पोर्टल पर देख सकते हैं फोर आपको न्यू क्लिक यह यहां पर शो हो रहे हैं जिसमें से फ्रेंड हम एक यहां प बात कर लेते हैं फिर हम रजिस्टेशन पर आएंगे फ्रेंड आप देखिए इसको यहां पर ओपन करेंगे तो फ्रेंड आपको यहां पर शो हो रहा होगा जर्नल इंस्ट्रक्शन्स फॉर ऑल दा कैंडिडेट्ट हुआ सिकिंग अड्मीशन अंडर सी डबलू कैटिगरी त इसमें भी आपकी प्रियॉरिटीज होती है प्रियॉरिटीज का इनों यहां पर हम देख सकते हैं प्रियॉरिटीज का पूरो इनों ने आप एक पेज दिया है जिसमें आपकी जो है वो सारी प्रियॉरिटीज यहां पर मैंशन की गई है कि आर्मी फोर्स में आपके कौन जो कि आपकी आती हैं तो फ्रेंट आप यहाँ पे देख सकते हैं अब मैं आपको बता देती हूँ कि जो आपका first होता है वो होता है विडो वार्ड ओफ डिफेंस परसनल किल्ड इन अक्शन तो फ्रेंट यह एक फॉर्म है जो कि आपको फिल करना होगा लेकिन इसमें priority mention है त हम आपको यह बता देते हैं तो first वाली जो priority होती है उसमें war killed कोई अगर war होता है तो हमारा जो आर्मी का person है जो हमारे आर्मी के जवान है जो की शहीद हो जाते हैं तो यह first वाली priority इनके लिए आती है defense personal killed in action second वाले की बात करें तो friend आपको जो second वाला है वो है हमारा जो war होत होते हैं आर्मी person होते हैं जो injured हो जाते हैं second priority में वो आते हैं third priority की friends अगर हम बात करते हैं third priority आप देख सकते हैं widows ward of defense personal who died violence service and death attribute to military service जो military में हमारे candidates होते हैं जो military में service देते हैं जब कोई operation चलता है जब कोई operation के लिए पूरी team बनती है तो उस time अगर कोई हमारा military candidate है वो शहीद हो जाता है तो third priority में हमारे वो आ जाते हैं fourth priority जो हमारी होती है उसमें friend आते है wards of defense personal disabled in peace time and board out with disability attributable to the military service यह friend वाई है कि जब कोई operation चलता है तो जो military के candidates होते हैं हमारे वो अगर injured हो जाते हैं अगर उनको कोई disability हो जाती है तो यह fourth आते हैं फिफ प्रियोरिटी jiden ko award मिले होते हैं award be Trans पुलीश मैडल फॉर गयलेंट्री तो पर एक चल्वी जतने भी अवाट्स दिये जाते हैं एक military person को या एक पुलिसमेन को तो वो सारे अवार्ट्स अगर candidate के पास मतब अवार्ट जो होते हैं आपके तो अगर उन में से कोई हो आप तब भी friend आप registration के लिए आप पर eligible हो जाते हो एक आपकी friend आती है हमारी 6th category word of ex-servicemen कि मतलब जितने भी candidates थे चाहे वो वार में थे या operation में थे जो आम एक तरीके से बोल सकते हैं जो ठीक से सही सलामत जो है अपने duty पर अगेन आ जाते हैं या ex-servicemen हो जाते हैं अपने घर पर आ जाते हैं अपनी duty जिनकी पूरी हो जाती एक सर्विसमें हम इसको कहते हैं तो इवर्ट जादा अच्छा लग रहा है तो प्रियोरिटी इसकी बात करें नेक्स्ट की बात की तो डिफेंस पर्सनल डिसेबल इन एक्शन और बोर्ड आउट फॉर्म सर्विस ये फ्रेंट देखिए हमने जिन केटिग्री इसको उपर पड़ा है उन्हीं प्रियोरिटी इसको यहां पर सब सब प्रियोरिटी करके छोटे-छोटे पॉइंट्स के द्वारा इनोंने यहां पर दिखा दिया है तो आपका यह फॉर्म है जिसमें फिल करना होता है कि मतलब आप किस से तालुक रखते हैं ठीके फ्रेंट किस आपके यह डिसकस करेंगे कि फॉर्म फिल कहां से करना है तो फ्रेंट रेखिए नोटिस ओपन हो चुका है केंडिडेट रिक्वाइट टू एप्लाई ऑनलाइन वाब बिजिटिंग दवेब साइट ऑफ दा फेकुल्टी ऑफ मेडिकल साइन्स तो फ्रेंड यह आपका वही है कि देली कोटा के लिए आया है जो जिन केंडिडेट के पास देली स्टेट का डॉमिसाइल है जो की 85 परसेंट में आते हैं जिनकी 10th 11 12 जो है डेली स्टेट से है या उनको अपने अकेडमिक वेस पे या आपके रेजिडेंस बेस पे या आपका जो अधर क्रिटेरिया होता है उसके बेस पे डेली का डॉमिसाइल जो है उनके पास है तो वह और उनके जो गाजियान है वो CW कैटिगरी से रखते हैं जी डबलु कैटिगरी से उनका तालुक है तो फ्रण उनके लिए है ये ठीक है तो आगे हम बात करते हैं कि आपको कहां जाके रिजिस्टेशन करना ह है तो घुल सब अब आपने देखता है जैसे यह म 윤श कुछ डेर्ट नहीं बताई है कि आपके रजीश क्या होगी अच्छी नट सा चुका है आपका कल इवनिंग न तक नोटिस आ गया था रहला तो यह आप also जो है वो स्टार्ट हो चुके हैं केंडिडेट करना चाहते हैं तो रजिस्टेशन कर सकते हैं लास्ट इसमें कोई भी मैंशन नहीं है यह आपको नोने आप एक शॉट में बताया है कि कैसे करना है दा एंटायर फील बाइदा केंडिडेट शुट भी रीचेक बिफॉर फाइ का वही रहेगा कि आपको हम चली बता देते हैं यहां पर हमने क्लिक किया तो यह जो हमारा लिंक होता है जो पोर्टल हमारा ओपन हुआ है देखिए पोर्टल पर यह आपको दिख रहा है कि कौन-कौन से कैंडिडेट मेडिकल के लाइन के और जो आयुरवेदा में ही होते ह है वह कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते है तो कर सकते हैं आपको अपनी चॉइस फिल कर देनी है आपकी चॉइस क्या है कैटिगरी आपको फिल कर देनी है डिफेंस पर्सनल है पैरा मिलिटरी है पुलिस पर्सनल है कौन है वह आपको यहां फिल कर देना है नेम आपका फ सारी फीड यहां पे लौल मेंशना देना सारी फीड यहां पर देखिए रेड से हैं तो इसका मतलब मैंडेटरी हैं कोई भी ब्लाइक नहीं रहनी चाहिए निट ऑल इंडिया रहन जो मेंडिडेट कर देनी है एक आसले 15 डिली मेंडेटरी है और पास 11 तान 12 प्रॉम दा नेम of the school जिस भी स्कूल से आपने 11 12 की थी उसी स्कूल का नेम आप यहां पर जो है अपना वो मैंशन कर देंगे जो भी आपका रेजिदेंशल एड्रस है फिर उसके बाद स्ट्रीट का एड्रस आजाएगा आपका एड्रस आप जानते हैं काफी बड़ा होता है जिसमें सारी डिटेल्स होती है आपकी वो सारी आपको यहां पर यहां पर रॉंग बता रहा है क्योंकि मैं आपको सर्फ बता है इस स्टेट वाला पॉट आ जहां से हैं अगर उप से तो आप यहां पर प्रैस आपको कर दिए अपर बढ़ार ज्का इनी उप न्हां प्रडेश लिगे चोज सका नापके अपको कर लेंगे क्या मोबाईल नंबर फ्रय lesस्टर model डालिएगा ताकि कुछ भी आगर आपका पास मैसिज आता है नोटिफिकेशन आता है इंपॉर्टेंट अब काउंसलिंग स्टार्ट होने वाली है आप इसके लिए भी अपलाई कर रहे हैं अगर सी डवली कोटा के लिए तो देखिए आपके फोन पे या मैसिज पे या इमेल पे आपको जो है वह इंपॉर्टेंट इ कि भात कि उसमें आपके यता मैं ओर खेंद करेंद इब कर दांड करना था यहां पर अपुक्योंक को करनी है यहां पर डॉक्यूमेंट आपको कर देने है 1 MB से ज़ादा यहाँ पे अप्लोडेशन नहीं होगी Only PDF सिर्फ PDF यहाँ पे आपके अप्लोड होंगे सभी में 1 MB का साइज है सभी में PDF Educational Concession Certificate Education के जो Certificate है वो Candidate अप्लोड कर दीगा Pension Payment Order PPO Certificate आज जो गाजियन है उनका जो PPO है वो कर देना है Gazette Notification for Galantry Awarded अगर आपके गाजियन को Award मिले है जैसे भी हमने 10 Awards की बात की थी उनमें से कोई Award मिला है तो जो उसका होता है Notification वगएरा जो भी होता है आपका वो यहाँ पे अप्लोड कर देना है Service Discharge Book Medical Board Processing और Next है Any Supporting Document Issue by the Record Office MP Director Ministry of Home Affairs MHA for Entitlement Under CWD category यह front जिनके जिनके जो Guardian है, Mother Father है वो इस आपकी CW आपकी जो है वो आर्मी परसन से जिनका तालुक है उन लोगों को पता है जो documents मिलते हैं तो वो ही document अप्लोड करने है Admit Card, NIT का Score Card Mark Sheet 11th की Mark Sheet 12th की Upload कर देनी है इसको यहाँ पे इसको क्लिक कर देना है अगर कुछ आपसे यह field बोलता है कि इसको match कीजिए, match कर देना है देन आपको continue कर देना है आगे जो detail आएंगी उसको fill करना है payment को option आएगा तो payment कर देना है अब यह वाला हमारा डन हो गया और friend आपको जब आप करेंगे तो obviously बात है अगर आपको कोई आपको registration ID प्रुवाइड होती है या password आगे चलके create करना पड़ता है तो उसको अपने पास बहुत ज़्यादा समहाल के रखें उसकी अपने mobile phone में photo भी click कर के रखें साथ साथ friend उसकी अपना print भी ले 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 उसका print ले ले screenshot ले ले form complete हो जाएगा तो print का option जरूर आता है print या download का आता है दोनों एकी चीज होती है print करके या service PDF कर लीजिए और अपने पास एक hard copy निकाल के रख लीजिए otherwise उसका screenshot लेके रख लीजिएगा ताकि ID password जो है वो आपको क्योंकि reference में ID password ही काम आता है तो ID password को बहुत जादा समाल के अपने पास जरूर रखें ठीक है अब यह हो गया अब हम बात करते है documents की तो submission of document for entitlement concession for seeking admission under CWD category या आपको letter number वगेरे नोंनों inform किया है various using course 85% Delhi quota for the academic session are requested to submit the relevant document relating to CW concession entitlement on the portal of Delhi University ये friend आपका website है इस website पे आप जाएंगे अपका ID password अगर मांगता है तो उस पे mention कीजिएगा जो documents upload करने है उन documents को बहुत ही जादा ध्यान से upload कर दीजिएगा चेक करके while visiting the website of the faculty of medical science ये हम जिस website पे है friend इसी पे आपको अपने जो documents से भी है जिनकी बात कर रहे थे वो सारे आपको अपडेट करने है date इन्होंने friend यहाँ पे देखिए mention की है course updated of MBBS BDS click करना है click on the link उसके बाद friend आप इस link यहाँ पे जो आपको शो हो रहा है ये copy नहीं हो पाएगा आपका आप इसको click करके अपने chrome पे या गूगल पे इसको type करके open कर लीजेगा the portal shall remain open for तो जो portal है friend वो 26th of September से कल से आपका 29th of September last date है आपके आज 27 हो गई है friend आज का कल का और आपके पास परसो इवनिंग तक का टाइम है साम को पांच बजे तक का टाइम है तो जो candidate है जिनके mother father जो है वो आर्मी बैक ग्राउंड से हैं तो वो इसके लिए जरूर अपलाई करें अगर उनके पास score है क्योंकि friend आप जानते हैं कि जो आपकी cut off होती है score होती है वो बहुत जादा माईने रखता है और domicile है तो जरूर करें तो इन में से ही हम कुछ की बात कर लेते हैं अगर हम बात करते हैं मौलाना आजाद medical college की तो friend ये जो था आपका last year जो closing हुई थी journal category के लिए वो हुई थी आपकी 2,8,000 rank पे close हो गया था ऐसे ही हम बात करते हैं Lady Hardy की Lady Hardy New Delhi का जो college है तो friend इसकी जो last year closing हुई थी वो 19,000 पे हो गया था CW की हम बात कर रहे हैं और हम बात करते हैं यूनिवस्टी college of medical science की government के colleges है friend सारे तो इसकी जो last year closing थी वो थी आपकी 13,000 पे last year close हो गया था 13,321 पे next है हमारा वर्दमान महावीर medical college सफदर गंज का college है friend इसकी short form है general category की अभी हम बात कर रहे हैं सभी colleges की तो जो इसकी last year closing rank रही थी वो रही थी 278,000 फ्रेंड आप जानते हैं last year MCC में पांच राउंड हुए थे seat बचने के कारण आपका specialist तक आपकी जो counseling थी last year वो पहुच गई थी तो जो यह हम आपको बता रहे हैं यह आपको overall आ रहा है यहां पर और हम बात करते हैं इंस्टिट्यूट ओफ मेडिकल साइंस और डॉक्टर आरेमेल हॉस्पिटल भी जिसे बोलते हैं निव डैली का general category के लिए last year closing रही है इसकी वो रही है आपकी 27,583 तो फ्रेंट क्लोजिंग की भी हमने बात कर लिए general category के लिए interested candidate जाए और अपने registration के लिए apply करें document अपने सारे सही से upload करें अगर कोई query आती है तो comment box में comment करें और नीट यूजी पीजियू से related और भी information के लिए हमारे चैनल को subscribe कीजिएगा और भी फ्रेंट को new latest update आता है किसी भी state का तो आपको edu ambrosia के चैनल के थू inform किया जाएगा thank you for watching this video and friend all the very best for your neat counseling activities झाल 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 झाल